हेलो फ्रेंड्स, मैं सुधीर स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल Scoremax पे। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपकी IBO-3 के ब्लॉक वन के Important Questions. तो सबसे पहले आपका जो क्वेश्चन आता है यूनिट वन से ब्लॉक वन से, वो है major problems of India's export sector. कि इंडिया के एक्सपोर्ट सेक्टर की क्या प्रॉब्लम्स थी जिनकी वजह से हमारा जो एक्सपोर्ट था उतना इंक्रीज नहीं हो पाया जितना कि हमारा इम्पोर्ट हुआ था। तो सबसे पहला जो पॉइंट आता है इसके अंदर मेजर प्रॉब्लम्स के अंदर पुअर क्वालिटी इमेज, कि इंडियन जैसे मेड इन इंडिया, इस टाइम पर अगर हम बात करते हैं मेड इन चाइना, तो इस टाइम पर जो हम कह सकते हैं जो क्वालिटी इमेज चाइना की है वही इमेज कुछ टाइम पहले या कह सकते हैं हम नाइन्टीज़ के नियर हमारी इंडिया के प्रोडक्ट्स की थी। तो उस टाइम पे जो भी मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स थे उनकी कोई रेपुटेशन नहीं थी, जो हमारी इंटरनेशनल मार्केट है या जो अब्रोड में मार्केट है, तो वहाँ पर अगर हमारा कोई प्रोडक्ट जाता भी था तो उसकी क्वालिटी को कह सकते हैं कंसीडर नहीं किया जाया करता। उस, उनका जो एजम्पशन था यही था कि अगर मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है तो इसकी क्वालिटी अच्छी नहीं होगी। तो जब आपकी क्वालिटी अच्छी, इमेज अच्छी नहीं है तो आप वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट नहीं कर पाओगे। दूसरा है हाई कॉस्ट। अब इंडिया के जो प्रोडक्ट थे कह सकते हैं मैक्सिमम वो लेबर, अ, पावर का यूज़ करके बनते थे। हमारी कंट्री में अगर हमारा कोई एक्सपोर्टर था, अगर उसको कोई फाइनेंशियल असिस्टेंस चाहिए था, बैंक से लोन लिया करता, तो बैंक जो लोन प्रोवाइड किया करते बहुत ज़्यादा हाई इंटरेस्ट रेट पे च-, अ, उसे दिया करते कंपेरिजन टू अदर किसी और कंट्री के मुकाबले बात करें। हम अगर बात करते हैं कि अगर कोई पर्सन है हमारी कंट्री के अंदर बैंक से लोन लेता था तो उसे तीन से चार परसेंट के ऊपर लोन मिलता था। और अगर वही, अ, यहीं पर अगर कोई और एक्सपोर्टर जापान का हो और वो अपनी कंट्री से लोन लेता है तो उसे वहाँ पर वो एक परसेंट पे लोन मिल जाता था। तो हमारी कंट्रीज़ का जो बैंक चार्जेस था या जो फाइनेंशियल असिस्टेंस के बदले उसे जो पेमेंट करनी रहा करती वो बहुत ज़्यादा थी, और कहीं ना कहीं उसकी वजह से भी हमारे जो प्रोडक्ट की कॉस्टिंग थी वो हाई हो जाती थी। जब आपके प्रोडक्ट की कॉस्टिंग हाई है कंपेरिजन टू किसी और कंट्री के प्रोडक्ट के, आपकी इमेज भी अच्छी नहीं है, तो कहीं ना कहीं आपका जो एक्सपोर्ट है वो घट जाएगा। तीसरा है अनरिलायबिलिटी। अब अनरिलायबिलिटी का मतलब क्या है कि जब आपकी इमेज अच्छी नहीं है तो आपकी रिलायबल आपके प्रोडक्ट के ऊपर कोई भी नहीं करेगा। As pointed out above the product originating from India are considered to be poor quality. Besides quality, Indian exporters are regarded as unreliable or certain other factors such as going back on contract and refusing to fulfill it on its original terms, inability and provide prompt after sale service. तो हमारे इंडिया में था कि अगर कोई, कोई हमारे एक्सपोर्टर्स ने किसी प्रोडक्ट को सेल कर दिया तो हमारे प्रोडक्ट, अ, जो हमारे एक्सपोर्टर्स थे वो इतने कैपेबल नहीं थे कि उस फ्यूचर में अगर कोई उसका इंपोर्टर्स को रिफ्यूजल कर देता है या उसको कह सकते हैं कि रिफ्यूज़ कर दे कि वो प्रोडक्ट को नहीं लेता, तो हमारे एक्सपोर्टर्स उस चीज़ को फेस कर सकें, उसका कह सकते हैं सामना कर पाएँ। या फिर अगर कोई प्रोडक्ट दूसरी कंट्री में जाकर ख़राब हो गया, उसकी फिर जो आफ्टर सेल सर्विस हुआ करती वो भी हमारे इंडियन एक्सपोर्टर्स प्रोवाइड नहीं करते थे। नेक्स्ट हमारा इंफ्रास्ट्रक्चरल बॉटलनेक। अब हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है एक्सपोर्ट को करने के लिए, चाहे आपका रेलवे है, चाहे आपका कल-, अ, कम्युनिकेशन सिस्टम है, स्टोरेज सिस्टम है, या आपका कह सकते हैं जो भी ट्रांसपोर्ट है, हमारे पास एक कोई भी ऐसा सेक्टर नहीं था इंफ्रास्ट्रक्चर का कि जो कि प्रॉपर वे में डेवलप हो। सबकी अंडी-, ऐसी कंडीशन थी कि कह सकते हैं एकदम बोटल नेक कंडीशन थी इनकी, एकदम ये डेवलप नहीं थे। तो कहीं ना कहीं अगर आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं है तो उस कंडीशन में आपकी कंट्री को सफ़र करना ही पड़ेगा एक्सपोर्ट सेक्टर में।
नेक्स्ट है inadequacy of trade information system. अब ट्रेड इन्फॉर्मेशन सिस्टम क्या होता है कि जब आप किसी दूसरी कंट्री में जाते हैं ट्रेड करने के लिए या ग्लोबल मार्केट में ट्रेड करते हैं तो आपको पहले उस मार्केट की कह सकते हैं डिमांड, सप्लाई, वहाँ की क्या इन्वायरमेंट है, उन सभी चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए। वहाँ पर किस तरह आप एडवर्टाइजमेंट कर सकते हैं, मार्केटिंग कर सकते हैं, किस तरह वहाँ के कंज्यूमर्स को आप अट्रैक्ट कर सकते हैं अपने प्रोडक्ट की तरफ। तो ऐसी कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं थी हमारे इंडिया के एक्सपोर्टर्स के पास। नेक्स्ट है सप्लाई प्रॉब्लम्स। अब सप्लाई प्रॉब्लम्स में बात करेंगे कि हमारे जो एक्सपोर्टर्स हैं वो एकदम फ्लुएंट नहीं है कि आप जितना भी प्रोडक्ट इन फ्यूचर में मांगोगे वो उसकी डिलीवरी कर ही दें। हो सकता है उनके पास आज रॉ मटेरियल था, आज उनके पास लेबर था, तो उन्होंने आज तो आपकी डिमांड या फॉरेन कंट्रीज की डिमांड को पूरी कर दिया, एक्सपोर्ट कर दी उनकी डिमांड के हिसाब से अपने प्रोडक्ट को। लेकिन जब फ्यूचर में वो डिमांड करेंगे तो ज़रूरी नहीं है कि हमारे इंडियन जो एक्सपोर्टर्स थे उस टाइम पे उस डिमांड को पूरी कर पाएँ, क्योंकि इनके पास ना तो इनका इतना इंफ्रास्ट्रक्चर था, ना इनके पास इतनी कैपिटल थी, ना ही इनके पास इतना लेबर था। तो जो सप्लाई की प्रॉब्लम्स थी वो इनकी कह सकते हैं मेजर प्रॉब्लम्स के अंदर थी। नेक्स्ट है फेसलेस प्रेजेंस। फेसलेस प्रेजेंस का मतलब इंडियन प्रोडक्ट्स की कोई कह सकते हैं कि ब्रांड वैल्यू, कोई फेस नहीं था इंटरनेशनल मार्केट के अंदर। जैसे अगर हम बात करते हैं, अगर हम ऑटोमोबाइल्स की बात करते हैं तो हम बात करते हैं कि आप जापान की या रशिया की जो ऑटोमोबाइल सेक्टर है वहाँ पर बात कर सकते हैं, उनकी ऑटोमोबाइल सबसे अच्छी होती है। अगर हम कैमरे की बात करते हैं तो हम बात करेंगे तो भी जापान का होता है कि जापान के जो कैमरा है सबसे बेस्ट है। तो ऐसे कुछ कुछ सेक्टर्स थे जहाँ पर हर कंट्री के अलग अलग प्रोडक्ट्स की इमेज बन चुकी थी, उनका फेस बन चुके थे वो। लेकिन इस टाइम पे इंडिया की अगर हम बात करें, इंडिया के पास ऐसा कोई प्रोडक्ट नहीं था जिसकी की फेस कह सकते हैं जो आइडेंटिफिकेशन होती है इंटरनेशनल मार्केट के अंदर। लास्ट था आपका uncertainties, procedural complex and institutional rigidities. अब हमारे जो भी कह सकते हैं जो प्रोसीजर हुआ करता है एक्सपोर्ट को करने का, चाहे आप लाइसेंस ले रहे हैं, आपको एक्सपोर्ट करने के लिए रॉ मटेरियल चाहिए तो आपको किस तरह उस दूसरी कंट्री से कोई इंपोर्ट करोगे, उसके ऊपर ड्यूटीज़ हो गई, या फिर जो भी हमारा इंस्टीट्यूशनल वर्क था वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट था या कह सकते हैं कॉम्प्लेक्स था। तो अगर आपकी कोई पॉलिसी है, आपका कोई प्रोसीजर है वो कॉम्प्लेक्स है, तो उस कंडीशन में आपके जो भी वो हमारे एक्सपोर्टर्स हैं उनको कभी भी कह सकते हैं एनकरेज नहीं करेगा कि वो ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट करें, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा इन्वॉल्व हो। लेकिन अगर हम उसको ईजी बना देते, सॉल्व बना देते, फ्लेक्सिबल बना देते, तो वो उसको कहीं ना कहीं एनकरेज करता। तो ये हमारे मेजर प्रॉब्लम्स थे इंडियन एक्सपोर्ट सेक्टर के। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका कि balance of trade versus balance of payment. अब बैलेंस ऑफ ट्रेड होता क्या है? बैलेंस ऑफ ट्रेड के अंदर हम बात करते हैं कि एक साल के अंदर हमारी कंट्री का रेजिडेंट ओवरऑल कंट्री के ओवरऑल वर्ल्ड के रेजिडेंट के साथ जो भी फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन करता है in the purpose of export and import. और एक्सपोर्ट इंपोर्ट कैसा होगा आपका? सिर्फ विजिबल एक्सपोर्ट, मतलब गुड्स का एक्सपोर्ट या इंपोर्ट। तो इसमें होता है कि हमारा अगर कंट्री के जो भी हमारे एक्सपोर्टर्स हैं या हमारे इंपोर्टर्स हैं, ओवरऑल वर्ल्ड के साथ जो भी हम एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं विजुअल टर्म्स में, वो तो रिकॉर्ड करते हैं हम बैलेंस ऑफ ट्रेड के अंदर। मतलब ये एक तरह से सिर्फ विजुअल आइटम्स को इंक्लूड करता है अपने ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करने के लिए। अब अगर बात करेंगे कि अगर हमने एक्सपोर्ट ज़्यादा कर लिया, इंपोर्ट कम कर लिया, तो क्या कंडीशन होगी, बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या शो करेगा। तो इसका मतलब क्या है, जब हमने एक्सपोर्ट ज़्यादा करा है तो हमारे पास फॉरेन करेंसीज ज़्यादा आई हैं और हमने इंपोर्ट कम करा है। जब इंपोर्ट कम करा है तो हमें उसकी पेमेंट भी कम ही करनी होगी। तो इस कंडीशन में हमारा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट का, सॉरी, बैलेंस ऑफ ट्रेड का जो बैलेंस होता है वो सरप्लस में चला जाएगा, प्लस में चला जाएगा, या फिर यूँ कहेंगे कि हमारे पास रिजर्व है फॉरेन करेंसीज का।
इसी का अपोजिट अगर हम एक्सपोर्ट कम करते हैं और इंपोर्ट ज़्यादा करते हैं तो वहाँ पर हमें पेमेंट तो ज़्यादा करनी है, लेकिन दूसरी करेंसी से जो, दूसरी कंट्री से जो अर्निंग आई है वो कम है। तो वहाँ पर उन चीज़ों की पेमेंट करने के लिए हमें दूसरी कंट्री से लोन लिया, लेना पड़ता था, डेप्ट लेना पड़ता था, और हमारा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट था, बैलेंस ऑफ ट्रेड था, वो डेफिसिट में चला जाता था। अब नेक्स्ट कॉन्सेप्ट इसके अंदर था कि बैलेंस ऑफ पेमेंट। क्या बैलेंस ऑफ ट्रेड के अंदर हमने बात करी ये सिर्फ विजिबल आइटम्स के ट्रेड को रिकॉर्ड करता है, लेकिन आपका बैलेंस ऑफ पेमेंट है, चाहे आपका विजिबल हो आइटम या इनविजिबल हो, मतलब कोई किसी भी तरह की ट्रांजेक्शन जो कि इकोनॉमिक फॉर्म में मेजर करी जा सके एक साल के अंदर हमारी कंट्री के रेजिडेंट की ओवरऑल कंट्री के या ओवरऑल वर्ल्ड के रेजिडेंट्स के बीच में, मतलब कोई भी इकोनॉमिक ट्रांजेक्शन्स जो कि हमारी कंट्री का रेजिडेंट ओवरऑल वर्ल्ड के किसी भी रेजिडेंट के साथ करता है, उन सभी को कौन रिकॉर्ड करता है? हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट। ये आपकी विजिबल को भी इंक्लूड करता है, ऐड करता है, रिकॉर्ड करता है, और इनविजिबल्स की, चाहे सर्विसेज हैं, चाहे एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स है, गोल्ड्स हैं, या आपकी कमोडिटी है, ऑयल्स है, मतलब कोई भी आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं उस चीज़ को रिकॉर्ड करता है। अब इसमें भी सेम वही कॉन्सेप्ट है कि अगर आपका एक्सपोर्ट ज़्यादा हो जाता है तो फिर हमारा कह सकते हैं जो बैलेंस ऑफ पेमेंट का बैलेंस होएगा वो सरप्लस बैलेंस होएगा या हमारे फेवरेबल बैलेंस होएगा। लेकिन अभी हमारा अगर यहाँ पर इंपोर्ट ज़्यादा हो जाता है तो हम कहेंगे कि हमारा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है वो डेफिसिट में चल रहा है या इन फेवर में है। तो ये था हमारा डिफरेंस और कह सकते हैं डेफिनेशन या उनका कॉन्सेप्ट होता है कि किस तरह बैलेंस ऑफ पेमेंट को रिकॉर्ड किया जाता है और किस तरह बैलेंस ऑफ ट्रेड को। इन दोनों में आपको याद रखना है कि आपका कई बार बैलेंस ऑफ पेमेंट की आपसे पूछ लेते हैं कि किस तरह की अकाउंटिंग है, तो ये हर चीज़ को दो जगह रिकॉर्ड करता है, मतलब डबल एंट्री सिस्टम है हमारा जो अकाउंट का बैलेंस ऑफ पेमेंट। अगर कोई चीज़ क्रेडिट में यहाँ पर रिकॉर्ड करी गई है, मेंशन करी गई है, तो उसको डेबिट में भी रिकॉर्ड किया जाएगा। बैलेंस ऑफ पेमेंट की जो दोनों साइड्स होती हैं, क्रेडिट साइड डेबिट साइड, हरदम इक्वल होती हैं, क्योंकि इसमें एंट्रीज जो होती हैं सेम होती हैं। कोई भी एंट्री ये नहीं है कि आप डेबिट में कर दोगे उसको क्रेडिट में नहीं करोगे। अगर इसमें कोई आपकी एक साइड गलत आती है, डिफरेंस आता है उनके बीच में, तो इसका मतलब यही है कि आपसे कोई ना कहीं ना कहीं ओमिशन हुआ है, कहीं ना कहीं मिस्टेक हुई है। अब इसमें आपसे कई बार पूछ लिए जाते हैं कि बैलेंस ऑफ पेमेंट के अंदर क्या-क्या आइटम्स हैं, इसके कौन-कौन से अकाउंट्स हैं, उनके अंदर क्या-क्या इंक्लूड किया जाता है। तो आपको ये टेबल याद होनी चाहिए कि आपके पास तीन तरह के अकाउंट हम रिकॉर्ड करते हैं या तीन तरह के आइटम्स होते हैं बैलेंस ऑफ पेमेंट के अंदर। पहला होता है आपका करंट अकाउंट, दूसरा होता है आपका कैपिटल अकाउंट और तीसरा होता है आपका reserve and monetary gold account. अब अगर हम करंट अकाउंट की बात करें तो इसके अंदर हम करते हैं कि हम एक्सपोर्ट और इंपोर्ट, चाहे हमारी गुड्स का एक्सपोर्ट हो, चाहे हमारी सर्विसेज का एक्सपोर्ट हो, चाहे गुड्स की इंपोर्ट हो या चाहे हमारी सर्विसेज की इंपोर्ट हो, मतलब हम एक्सपोर्ट और इंपोर्ट किसी भी फॉर्म में करें, चाहे गुड्स हो चाहे सर्विसेज हो, उन सभी चीज़ों को हम रिकॉर्ड करते हैं अपने करंट अकाउंट के अंदर। इसके साथ ही साथ जैसे कि हम इसमें इनविजिबल्स की बात करते हैं कि जैसे हमें सर्विसेज हैं तो इनविजिबल है। अब इसके अंदर अगर हमने किसी दूसरी कंट्री के अंदर कोई इन्वेस्टमेंट कर रखी है और वहाँ से कोई डिविडेंट आ रहा है, इंटरेस्ट आ रहा है, या फिर हमने कोई कह सकते हैं हमें पेमेंट करनी है डिविडेंड्स की या इंटरेस्ट की, या कह सकते हैं कोई रेमिटेंस है हमारा जो एब्रोड हमें भेजना है, या कोई रेमिटेंस है जो एब्रोड से हमारी कंट्री में आया है, तो ये सारे किसके अंदर इंक्लूड किए जाते हैं? करंट अकाउंट के अंदर। अब दूसरा होता है कैपिटल अकाउंट। अब कैपिटल अकाउंट जिससे आप नाम से समझ सकते हैं कि कैपिटल से रिलेटेड है, जिसमें होता है कि जैसे आपका फॉरेन इन्वेस्टमेंट है। फॉरेन इन्वेस्टमेंट किस तरह होगा? दो तरीके से होता है। या तो आपकी कंट्री में एफडीआई आई है, मतलब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, उन्होंने आपकी कंट्री के असेट्स में कह सकते हैं इन्वेस्टमेंट करा है, या फिर आपकी जो शेयर मार्केट है, आपकी जो कह सकते हैं सेकेंडरी मार्केट होती है, वहाँ पर उन्होंने कह सकते हैं इन्वेस्टमेंट करा, लाइक की पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, शेयर्स परचेज कर लिए, बॉन्ड्स परचेज कर लिए, या आपके कह सकते हैं जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स कोलेट्रल सिक्योरिटीज होती हैं उनको परचेज कर लें, तो वो तो कहलाता है आपका कैपिटल अकाउंट। इसमें आप परचेज करते हैं या हमारी कंट्री के जो कह सकते हैं एक्सपोर्टर्स हैं, इन्वेस्टर्स हैं, दूसरी कंट्री के अंदर जाकर इन्वेस्ट करते हैं, चाहे वो डायरेक्ट एफडीआई के थ्रू इन्वेस्ट करें या पोर्टफोलियो इन्वेस्ट, पोर्टफोलियो के थ्रू इन्वेस्ट करें। इसके साथ ही अगर हमारी गवर्नमेंट किसी दूसरी गवर्नमेंट से कोई लोन लेती है, हमारी गवर्नमेंट किसी दूसरी कंट्री के फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से या इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन से कोई लोन लेती है या उन्हें कोई लोन प्रोवाइड करती है, मतलब बोरो करती है या लैंड करती है, तो वो सभी इसी के अंदर आता है आपका कैपिटल अकाउंट के अंदर। और लास्ट होता है आपका रिजर्व एंड मॉनेटरी गोल्ड। अब रिजर्व एक तरह से कह सकते हैं हमारा एक्सपोर्ट और इंपोर्ट से रिलेटेड हमारे पास जो भी बैलेंस बच जाता है, चाहे पिछले साल का हो, अब हो सकता है पिछले साल जो हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट रहा हो हमारा सरप्लस में रहा हो, तो वहाँ पर जो भी सरप्लस अमाउंट था वो हमारा यहाँ पर कहाँ शो करेंगे उसको हम रिजर्व के अंदर या मोनेटरी गोल्ड के अंदर। हो सकता है हमने गोल्ड की फॉर्म में ट्रांजेक्शन करी हो तो वहाँ पर हमारे पास गोल्ड बचा होगा, और अगर हमने कैश का यूज़ किया है तो वहाँ हमारे पास कैश बचा होगा जिसे कि हम रिजर्व में शो करेंगे। तो ये मेन आइटम्स यही होते हैं आपके बैलेंसिंग पेमेंट के अंदर, बैलेंस ऑफ पेमेंट के अंदर current account, capital account, reserve account. Current account के अंदर आपके मर्चेंडाइज, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट आते हैं, ट्रेड बैलेंस आते हैं, इनविजिबल्स आते हैं और आपकी इन्वेस्टमेंट इनकम्स या प्राइवेट ट्रांसफर्स। अब बात करेंगे हम कि फीचर्स ऑफ बीओपी। ये फीचर्स किसके हैं? इंडियाज बैलेंस ऑफ पेमेंट के क्या फीचर्स हैं। तो सबसे पहले अगर इसका पहला फीचर्स देखते हैं तो India has always faced trade deficit except in 1972, 73 and 1976 to 77। तो इंडिया का बैलेंस जो पेमेंट है वो हरदम डेफिसिट में रहा है, एक्सेप्ट हमारे पास सिर्फ दो ऐसे फाइनेंशियल ईयर थे 1990s तक कि सिर्फ 1972 टू 73 और 1976 टू 77। अगर हम इन दोनों साल को छोड़ देते हैं तो हमारा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट था हरदम डेफिसिट में रहा था। रीजन क्या था? हमारा एक्सपोर्ट कम हुआ करता और हमारी जो नीड्स थी इंपोर्ट्स की वो ज़्यादा थी। दूसरा, trade deficit increase from plan to plan with the exception of the fourth plan when the trade deficit declined. अब हमारा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट का डेफिसिट बैलेंस था वो पॉलिसी बाय पॉलिसी इंक्रीज हो रहा था। कब तक इंक्रीज हुआ हमारा ये फोर्थ, हमारा जो कह सकते हैं एक एक्सेप्शन था हमारे पास कि हमारा जो फोर्थ प्लान था उस टाइम पे हमारा जो डेफिसिट था वो घटना शुरू हो गया था। जब तक फोर्थ लेसन फाइव ईयर प्लान तक थे तब तक हमारे बैलेंस ऑफ पेमेंट की कंडीशन यही थी कि ईयर बाय ईयर हमारा जो डेफिसिट बैलेंस था वो इंक्रीज हो रहा था, हमारी कंट्री ज़्यादा से ज़्यादा डेप्ट में डूबती जा रही थी।
नेक्स्ट आपका फीचर है the rate of growth of export varied from plan to plan. अब आपका जो एक्सपोर्ट की ग्रोथ थी ये नहीं थी कि हम इंप्रूव नहीं कर रहे थे, हमारी ग्रोथ नहीं हो रही थी, लेकिन वो उतनी नहीं हो रही थी जितना कि हमारा इंपोर्ट कर रहा था ग्रोथ। तो हमारी जो ग्रोथ थी एक्सपोर्ट की हर प्लान टू प्लान वरी कर रही थी, मतलब चेंज हो रही थी। नेक्स्ट आपका net invisibles receipt have been always positive. हमें सर्विस सेक्टर से या इनविजिबल सेक्टर से जो भी रिसिप्ट आती थी वो हरदम हमारे लिए पॉजिटिव थी या हमारे लिए वो सरप्लस का काम करती थी। एक तरह से कह सकते हैं हमारा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट था उसको बैलेंस करने में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले, प्ले किया है हमारी कंट्रीज के इनविजिबल्स ने। नेक्स्ट है the crisis in the balance of payment during 1991 and the first quarter of 1991 to 1992 made it necessary to mobilise additional external funds to close the gap. जब हमारी कंट्री की बात करते हैं 1991 टू 1991 टू 1992, उस टाइम हमारे बैलेंस ऑफ पेमेंट की ऐसी कंडीशन आ गई थी कि अब हमारा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट था बहुत ज़्यादा डेफिसिट में आ चुका था। हमें उस टाइम पे नीड थी कि अब हमें दूसरी कंट्री से फंड्स लेने पड़ेंगे, लोन लेने पड़ेंगे, डेप्ट लेना पड़ेगा, जिसके थ्रू कि हम अपने उस बैलेंस ऑफ पेमेंट को पूरा कर सकें, बैलेंस कर सकें। लेकिन उस टाइम पे हमारी कंट्री के अंदर किसी भी इकोनॉमी का फ़ायदा नहीं था, हमारी जो कह सकते हैं इकोनॉमिक कंडीशन थी वो भी इतनी अच्छी नहीं थी। तो उस टाइम हमें इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से काफ़ी बड़ी मात्रा में लोन लेना पड़ा, कह सकते हैं बायलेटरल डोनर से भी। और स्पेशली अगर हम बात करें हमने सबसे ज़्यादा लोन लिया किस कंट्री था, कंट्री से था अपने इस डेफिसिट को पूरा करने के लिए, तो जापान से लिया था। नेक्स्ट आपका fiscal effect. Fiscal deficit affect not only the growth and stability but has a crucial bearing on the balance of payment strategy. अब आपका जो हम कह सकते हैं जो हमारा डेफिसिट था ये हमारी सिर्फ ग्रोथ और स्टेबिलिटी को इफेक्ट नहीं कर रहा था, ये हमारी बैलेंस ऑफ पेमेंट की स्ट्रेटजी को भी इफेक्ट कर रहा था। क्योंकि जब हमारे पास सरप्लस में होएगा तो उस कंडीशन में हम हो सकता है अपने एक्सपोर्ट को प्रमोट करें, हम इंपोर्ट पर इतना फोकस ना करें। लेकिन अगर अभी हमारा यहाँ पर बैलेंस ऑफ पेमेंट डेफिसिट में चल रहा है तो हम वहाँ सोचेंगे कि हम अपने इंपोर्ट को भी रेगुलेट करें और अपने एक्सपोर्ट को ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेट करें, एनकरेज करें। तो हमारा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट का डेफिसिट बैलेंस था, बैलेंस या डेफिसिट अकाउंट था, जो कंडीशन थी वो इफेक्ट कर रही थी हमारी बैलेंस ऑफ पेमेंट की स्ट्रेटजीज को। नेक्स्ट है external assistance utilisation have in low level. A considerable part of authorized loans have been remained in the pipeline. The main reason for underutilization of assistance is because the unnecessary time lag between commitment and conclusions of any given credit arrangement, time-consuming procedures and also budgetary constraints in making available counterpart funds. तो उस टाइम पर अगर हम बात करें कि हमारे पास जो भी एक्सटर्नल असिस्टेंस था या एक्सटर्नल जो हम हेल्प लिया करते फंड्स के लिए, लोन्स के लिए, हमारी कंट्री का जो लो लेवल पे था, क्योंकि उस टाइम के अंदर हमें पता था हमारी इकोनॉमी की जो कंडीशन थी बहुत ज़्यादा ख़राब थी, हम हमारा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट था बहुत ज़्यादा डेफिसिट में जा चुका था। तो कहीं ना कहीं उस टाइम पे जो भी हमें लोन मिल नहीं मिल पाता था दूसरी कंट्री से। रीज़न क्या था? क्योंकि अगर लोन कोई आपको देगा तो उसकी प्रोसीजर बहुत लंबे होंगे, उसका टाइम जो पीरियड होता है कि आपने लोन अप्लाई करा, उसका जो प्रोसीजर होता है, वेरिफिकेशन होती है, और उसके बाद जब आपको लोन मिलता है उसमें बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होता है। और इसी की वजह से जो क्रेडिट अरेंजमेंट थे वो हमारे कह सकते हैं फेवर में नहीं थे, और उनकी जो भी कह सकते हैं कमिटमेंट थी उनकी वजह से हमारी जो कंट्री थी उसका जो एक्सटर्नल असिस्टेंस था वो बहुत ज़्यादा लो लेवल पे आ चुका था। और लास्ट था आपका कि जब हमारा कह सकते हैं यूएसएसआर का कोलैप्स हुआ, वो अलग अलग स्टेट्स के अंदर, इंडिपेंडेंट स्टेट्स के अंदर डिवाइड हो गया, तो उस टाइम पे क्या था कि इंडिया का एक बहुत बड़ा एक्सपोर्ट का सेक्टर, हम बहुत बड़ा एरिया कह सकते हैं, बहुत ज़्यादा कह सकते हैं एक रेशो था हमारा एक्सपोर्ट का रशिया के लिए, यू यूएसएसआर के लिए। लेकिन जब ये कोलैप्स हो गया आपस में तो ये कई अलग इंडिपेंडेंट कंट्रीज में बट गया, तो कहीं ना कहीं इसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट देखा गया इंडिया के बैलेंस ऑफ पेमेंट के लिए, क्योंकि अभी तक इंडिया जो इनके साथ ट्रेड किया करती बहुत बड़ी मात्रा में इनको एक्सपोर्ट करती थी, लेकिन अब ये कंट्रीज एक अलग अलग पार्ट में बट गई थी, छोटे छोटे पार्ट बन गए थे इसके, तो कहीं ना कहीं इसका बहुत ज़्यादा स्ट्रेस देखा गया था इंडियन इकोनॉमी पर या इंडिया के बैलेंस ऑफ पेमेंट पर। तो ये थे आपके फीचर्स ऑफ, या कह सकते हैं silent features of India's balance of payment. Role of invisibles in BOP, ये आपका शॉर्ट क्वेश्चन में आ सकता है। जैसे अभी हमने फीचर्स में बात करी कि हमारा जो इनविजिबल्स थे वो हरदम उनकी जो रिसिप्ट थी वो हरदम सरप्लस में थी हमारे इनविजिबल्स की। अगर हम इनविजिबल्स की बात करें तो इनविजिबल्स के अंदर हम कह सकते हैं हम सब अपनी सर्विसेज को इंक्लूड करते हैं, इनकम को इंक्लूड करते हैं, या फिर हम कोई ट्रांसफ़र करते हैं कैश को, इन्वेस्टमेंट को, मनी को एक कंट्री से दूसरी कंट्री में, तो वो कहलाते हैं या वो आते हैं आपके इनविजिबल्स के अंदर। तो आईएमएफ ने आपके इनविजिबल अकाउंट को डिवाइड किया है एट हेड्स के अंदर। सबसे पहला हेड आपका ट्रेवल, नेक्स्ट आपका ट्रांसपोर्टेशन, नेक्स्ट आपका insurance, investment income, government, miscellaneous के अंदर receipt, payment for patent and royalties, next आपका ट्रांसफर पेमेंट्स ऑफिशियल, एंड आपका लास्ट जो आता है ट्रांसफर पेमेंट प्राइवेट। तो इन एट हेड्स के अंदर हम आईएमएफ ने हमारी कंट्री कह सकते हैं, इनविजिबल्स की अगर हम बात करते हैं, इनविजिबल्स के अकाउंट को उनको मॉडिफाई किया, उनको कह सकते हैं इन इन हेड्स के अंदर डिवाइड कर दिया गया कि अगर आप किसी दूसरी कंट्री से इनकम आती इनविजिबल्स के थ्रू तो आप इन इन हेड्स के अंदर इंक्लूड करोगे, रिकॉर्ड करोगे। क्योंकि अगर हम नाइन्टीज़ की बात करते हैं तो उस टाइम पे हमारा जो इनविजिबल्स था वो लीड कर रहा था एक तरह से हमारे बैलेंस ऑफ पेमेंट को, और कहीं ना कहीं हमारे इनविजिबल्स की वजह से ही हमारा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट का जो सरप्लस अमाउंट धीरे धीरे कवर कर रहे थे हम, या डेफिसिट को पूरा कर रहे थे, या डेफिसिट कम होकर हमारा सरप्लस बढ़ रहा था, तो उसका मेन रीजन हमारा बैलेंस इनविजिबल्स ही थे। क्योंकि उस टाइम हमारी जो अगर इंडिया इकोनॉमी की बात करें तो हमारी बहुत सारे जो प्राइवेट सेक्टर्स थे, आईटी सेक्टर्स थे, या हमारी जो टेक्नोलॉजी थी, सॉफ्टवेयर थे, ये अपने कह सकते हैं कि एक पीक पे आ चुके थे। इनकी जो नेटवर्थ थी वो भी काफ़ी इंप्रूव हो चुकी थी इंटरनेशनल मार्केट के अंदर। तो हमें जो भी कह सकते हैं जो डेफिसिट हुआ करता बैलेंस ऑफ पेमेंट विजुअल्स की वजह से, कहीं ना कहीं उस डेफिसिट को हमारे ये इनविजिबल्स कवर कर दिया करते और कहीं ना कहीं उस डेफिसिट बैलेंस को सरप्लस में कन्वर्ट कर दिया करते। तो कह सकते हैं कि आपका क्या रोल था, किस तरह इन्होंने हमारे बैलेंस ऑफ पेमेंट के डेफिसिट को रिकवर किया, कंप्लीट किया।
अब नेक्स्ट है इश्यूज इन इंटरनेशनल ट्रेड, कि इंटरनेशनल ट्रेड के अंदर कौन-कौन से आपके इशू हैं। तो सबसे पहला जो इशू आता है, इसके अंदर वैसे तो कई इशू हैं, जैसे आपका रीजनलिज्म है, मल्टीलेटरलिज्म है, आपका ग्लोबलाइजेशन है, लिबरलाइजेशन है, इन्वायरमेंट है, ई कॉमर्स है या ई डी आई है। तो हम हर किसी के बारे में थोड़ा बहुत देखेंगे, क्योंकि अगर एग्जाम में आता है आपका एक क्वेश्चन तो ये आपका ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन बनता है, और उसमें मेरे ख्याल से मैंने पाँच से छः स्लाइड्स बना रखी है और इतना सफिशियंट है आपके लिए। अगर आप एग्जाम में आपसे बीस मार्क्स में पूछा जाता है तो जितना मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन कर रखा है, अगर आप इतना भी वहाँ लिख देते हैं तो आपके लिए सफिशियंट है आपको एक अच्छा मार्क्स स्कोर करने के लिए वहाँ पर। तो सबसे पहले रीजनलिज्म की बात करते हैं। रीजनलिज्म की बात करेंगे तो हमें रीजनल ट्रेड एग्रीमेंट पता होने चाहिए। तो ये होते हैं कि जब दो या दो से ज़्यादा कंट्रीज आपस में मिलकर अपने रीजन के बिहाफ पर, अपने कह सकते हैं ज्योग्राफिकल एरियाज के हिसाब पर अपना कोई ग्रुप बना ले अपने ट्रेड के लिए, अपनी इकोनॉमी को डेवलप करने के लिए, तो वही कहलाता है आपका regional trade agreement. The agreement usually include various international rules which apply only the member countries. और इसके अंदर बहुत सारे इंटरनेशनल रूल्स होते हैं, इंटरनल रूल्स होते हैं, जो कि सिर्फ उन मेंबर कंट्रीज पर ही अप्लाई होते हैं। तो ये क्या करते हैं कि जो उनके अब मेंबर कंट्रीज हैं उनके साथ तो एक तरह से एक, अ, अलग भेद, अ, अलग फेवर करते हैं उनको एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट में। अगर वो आपके साथ एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं तो उन्हें कोई ड्यूटीज़ पे नहीं करनी पड़ेगी, उनके गुड्स को आप कहीं ना कहीं फेवर प्रोवाइड करोगे अपनी कंट्री के अंदर। और अगर कोई दूसरी कंट्री नॉन मेंबर कंट्री आपके साथ ट्रेड करती है तो उसके साथ आप एक तरह से कह सकते हैं कि भेदभाव करते हैं या उनको ड्यूटीज़ पे करनी पड़ती हैं, टैक्स देने पड़ते हैं, या उनके साथ आप फेवर नहीं करते जो कि आप अपने मेंबर कंट्रीज के साथ करते हैं। तो ये आपका कह सकते हैं ये इंटरनेशनल ट्रेड को किस तरह इफेक्ट करेगा, क्योंकि हमने देखा जब हमारा ग्लोबलाइजेशन हुआ, एलपीजी हुआ या कह सकते हैं लिबरलाइज हुआ, तो वहाँ पर जो इंटरनेशनल एग्रीमेंट बने उन्होंने उन्हीं मेजर कंट्रीज़ को फोकस किया जो कि उस टाइम पर ट्रेंड में थी, जो पावर में थी, और वहाँ पर बहुत सारी रीजनल कंट्रीज़ को छोड़ दिया गया, इग्नोर कर दिया गया उनकी प्रेफरेंस को, उनकी चॉइसेस को। तो उसकी वजह से कहीं ना कहीं इन रीजनल कंट्रीज़ ने, रीजनल कह सकते हैं एरियाज ने अपने खुद के ग्रुप्स बना लिए और जिसके थ्रू आपस में ट्रेड करने लगे। और जब ये आपस में ट्रेड कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं ओवरऑल वर्ल्ड का जो इंटरनेशनल ट्रेड था उससे अलग हो गए, उससे हट गई ये। अब इशू कौन कौन से आते हैं आपके ट्रेड एग्रीमेंट के अंदर, जो रीजनल ट्रेड एग्रीमेंट के अंदर होते हैं? तो सबसे पहला होता है trade deflection. If the agreement reach only the trade free trade area stage, non member countries would take advantage of the tariff difference for their own profit. तो ट्रेड डिफ्लेक्शन मतलब कि अगर देखिए, अगर आप इनके मेंबर कंट्री हैं तो आपको ना तो कोई वहाँ पर टैक्स देना पड़ेगा, ना आपको कोई टैक्स मिलेगा। लेकिन अगर आप नॉन कोई मेंबर कंट्रीज है तो वहाँ पर अगर वो आपकी कंट्री में एंटर करेगी तो भी उसे टैक्स पे करना पड़ेगा, और अगर आप उसके साथ एक्सपोर्ट करोगे, आप उस कंट्री में एक्सपोर्ट करोगे तो आपको उस कंट्री की जो इकोनॉमी है, गवर्नमेंट है, उसको भी टैक्स पे करना पड़ेगा। तो इसका हमारे जो नॉन मेंबर कंट्रीज थे कहीं ना कहीं वो एडवांटेज उठाने लग गए आपके टैरिफ डिफरेंस का, अपने बेनिफिट के लिए। बेनिफिट दोनों को होता था।
चाहे हमारे मेंबर कंट्रीज़ हैं चाहे नॉन मेंबर कंट्रीज़ हैं। तो जो कहीं ना कहीं ये चीज़ हमारा जो इंटरनेशनल ट्रेड था या कह सकते हैं जो ग्लोबल ट्रेड था उस चीज़ के ऊपर इफेक्ट करने लगा। नेक्स्ट है इंक्रीज इकोनॉमिक डिपेंडेंस। जब आप कह सकते हैं एक तरह से रीजनल ग्रुप में बन गए, कंबाइन हो गए, आपने एक अपना एक सिस्टम स्टैब्लिश कर लिया, तो इसके थ्रू आप अब एक दूसरे के ऊपर, एक दूसरे की इकोनॉमी पर डिपेंड हो गए। एक दूसरे ऊपर आप ये कह सकते हैं कि अगर आप अब आप इतने वो नहीं बचे थे सेल्फ सफिशिएंट कि आप अपनी हर नीड्स को पूरी कर सकें। इस तरह से आप प्रॉपर वे में दूसरी कंट्री के ऊपर, दूसरी इकोनॉमी के ऊपर डिपेंडेंट हो गए, जो कि एक तरह से थ्रेट था हमारा इंटरनेशनल ट्रेड के लिए। नेक्स्ट आपका reduction of economic sovereignty and independency of economic policy. अब बात करेंगे कि आपकी जो आपने कोई ऐसा एग्रीमेंट बना लिया, ऐसा कोई आपने रीजनल ट्रेड एग्रीमेंट कर लिया, साइन कर लिया आपकी कंट्री ने, हो सकता है वो आपकी कंट्री के फेवर में हो, आपकी गवर्नमेंट के फेवर में हो, लेकिन वो ऐसा भी तो हो सकता है कि वो हमारे लोकल ये कह सकते हैं कंज्यूमर्स हैं या लोकल पीपल्स हैं उनके फेवर में ना हो या उनको समझ में ना आए। तो कई बार उसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट भी होते हैं, बहुत ज़्यादा कह सकते हैं गवर्नमेंट को सामना करना पड़ता है प्रॉब्लम्स का, और कई बार इन एग्रीमेंट्स को रिजेक्ट भी करना पड़ जाता है। और लास्ट आपका डोमेस्टिक इंडस्ट्री बैंक्रप्सी। तो कहीं ना कहीं जब आप, आप कह सकते हैं आपने कोई रीजनल ट्रेड एग्रीमेंट किया है, अब दूसरी कंट्री के एक्सपोर्टर्स इंपोर्टर्स आपकी कंट्री में इजीली एंटर कर सकते हैं क्योंकि आपकी मेंबर कंट्रीज हैं, तो कहीं ना कहीं आपकी प्रोडक्ट, आपकी कंट्री के प्रोडक्ट्स को, आपकी कंट्री की इंडस्ट्री को उन इंटरनेशनल प्रोडक्ट्स का सामना करना पड़ेगा, उनसे कॉम्पिटिशन करना पड़ेगा, और इसका इफेक्ट आपकी जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री है उस पर पड़ता है। और जब आपकी डोमेस्टिक इंडस्ट्री कह सकते हैं कहीं ना कहीं कोलैप्स हो जाएगी, तो जो फिर उसकी जो एक्सपोर्ट की कैपेसिटी थी वो भी ख़त्म हो जाएगी, और फिर उस कंडीशन में इंटरनेशनल ट्रेड में अपना जो पार्टिसिपेशन था पहले उसका वो नहीं दे पाएगी। तो ये हमारे इश्यूज थे रीजनलिज्म के। अब अगर हम बात करते हैं मल्टीलेटरलिज्म कि मल्टीलेटरलिज्म क्या होता है कि जब दो या दो से ज़्यादा कंट्रीज आपस में मिलकर कोई ग्रुप बना ले, लेकिन हमने रीजनल की बात करा, वहाँ पर जो ग्रुप बनाते थे अपने रीजन के अंदर बनाते थे। हो सकता है वो एशिया रीजन अपना अलग ग्रुप बना ले, क्योंकि वो ज्योग्राफी के हिसाब से, ज्योग्राफिकल एरिया के हिसाब से रीजन बनाते थे। लेकिन मल्टीलेटरलिज्म के अंदर ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर ओवरऑल वर्ल्ड की कोई भी कंट्रीज एक दूसरे के साथ मिलकर अपना ये मल्टीलेटरलिज्म या कह सकते हैं मल्टीलेटरल ट्रेड एग्रीमेंट बना सकती है। इसके अंदर आपकी दो या दो से ज़्यादा कंट्रीज़ को इन्वॉल्वमेंट होना जरूरी है। नॉर्मली तो इस टाइम हमारे पास बहुत सारे मल्टीलेटरलिज्म एग्रीमेंट है, जैसे हमारे डब्ल्यू टी ओ के हैं, तो क्या एक तरह से मल्टीलेटरलिज्म एग्रीमेंट ही तो है कि जहाँ पर आपकी नियर बाई 188 कंट्रीज उसके मेंबर हैं और सभी ने उस पर साइन कर रखे हैं उस एग्रीमेंट के ऊपर कि जो भी पॉलिसीज़ वो बनाएंगे उस पॉलिसीज़ को ओवरऑल वर्ल्ड की जो भी कंट्री है, जो भी इकोनॉमीज हैं, उनको फॉलो करना पड़ेगा। तो multilateralism trade agreement are between two or more countries to strengthen economy of member countries by exchanging of goods and services among them. The multilateral trade agreement builds commercial relationships, trade facilitations and financial investment among member countries of such multilateral trade agreement. तो इसके थ्रू ये नहीं होता कि सिर्फ आपका ट्रेड बढ़ता है, कहीं ना कहीं जब आप ट्रेड बढ़ेगा आपका तो उन कंट्रीज के बीच में जो उनका कह सकते हैं कमर्शियल रिलेशनशिप होता है या जो ट्रेड फैसिलिटेशन होता है या जो फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट होता है वो भी इंक्रीज होता है उन मेंबर कंट्रीज के बीच में।
और लेकिन इसमें हमारी कमियाँ ये थी कि जब हम मल्टीलेटरलिज्म एग्रीमेंट की बात करते हैं तो हमें ये देखना होता है कि इसमें जो पॉलिसीज़ बने ओवरऑल वर्ल्ड की जो भी मेंबर कंट्रीज़ हैं उन सभी के फेवर में हो। लेकिन जब हम ओवरऑल वर्ल्ड की बात करते हैं तो ओवरऑल वर्ल्ड की जो कंडीशंस है, जो डिमांड है, वो कभी भी सेम नहीं होती। वहाँ पर कहीं ना कहीं जो हमारे रीजनल ग्रुप्स हैं, रीजनल कंट्रीज़ हैं, उनको इग्नोर कर दिया जाता है और इसी वजह से कहीं ना कहीं वो अपने रीजनल ग्रुप्स को फॉर्म कर लेती हैं। तो इसके कुछ इश्यूज हैं आपके मल्टीलेटरलिज्म के ट्रेड एग्रीमेंट के अंदर। तो सबसे पहला है कि it takes lot of time. तो आपका क्या क्या ये कि अगर आप मल्टीलेटरलिज्म आपको कोई एग्रीमेंट बनाना है तो इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा टाइम चाहिए। आपको हर कंट्री के साथ नेगोशिएशन करना पड़ता है, उनको कन्विंस करना पड़ता है कि ये आपका जो एग्रीमेंट है किस तरह उनके फेवर में है, किस तरह नहीं, और इसमें कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। Next, sometimes public misunderstand about our agreement and they pressurise government. कई बार हमारी जो लोकल पब्लिक है वो समझ नहीं पाती इन एग्रीमेंट्स के बेनिफिट्स को या इनके फ़ायदे को या इनकी जो भी कमर्शियल टर्म्स होती हैं, पॉलिसीज होती हैं, और वो हमारी गवर्नमेंट पे बहुत ज़्यादा प्रेशराइज करती है कि वो इस गवर्नमेंट, इस एग्रीमेंट को छोड़ दे या इसका पार्ट ना रहे या इसको साइन ना करे। नेक्स्ट है फॉल इन स्मॉल बिजनेस। जब आपकी कंट्री में कह सकते हैं एमएनसीज की एंट्री हो जाएगी, आप एक ग्लोबल लेवल की बात कर रहे हैं, मल्टीनेशनल ट्रेड की बात कर रहे हैं, तो इसका इफेक्ट पड़ेगा आपकी कंट्री के डोमेस्टिक बिजनेस पर या स्मॉल स्केल बिजनेस पर। नेक्स्ट है trade, trade border and loss of source of revenue. तो जब हम बात करते हैं मल्टीलेटरलिज्म के बारे में, क्योंकि जब हम बात करेंगे मल्टीलेटरलिज्म में तो इसमें एक कंट्री दूसरी कंट्री के साथ विदाउट किसी कह सकते हैं टैक्स को दिए वे ट्रेड कर सकती है। मतलब आपको अगर किसी दूसरी कंट्री की तरफ कोई एक्सपोर्ट करना है, इंपोर्ट करना है, तो आपको उस कंट्री में एंटर करने के लिए कोई भी टैक्स ड्यूटीज़ नहीं पे करने पड़ेंगे। तो जब आप ड्यूटीज़ पे नहीं करोगे, टैक्स पे नहीं करोगे, तो कहीं ना कहीं वो टैक्स उस कंट्री के रिवेन्यू का एक बहुत बड़ा पार्ट होता था, जनरेशन का सोर्स था, तो वो उस कंट्री में ख़त्म हो जाता है। तो ये था आपका मल्टीलेटरलिज्म के अंदर क्या इश्यूज है मल्टीलेटरल ट्रेड के अंदर। नेक्स्ट है आपका ग्लोबलाइजेशन एंड लिबरलाइजेशन। तो अगर हम इनकी बात ही करें तो इनका मतलब होता है कि ओवरऑल वर्ल्ड की कंट्रीज को एक दूसरे के साथ इंटीग्रेट करना, उनको एक तरह से फ्रीडम प्रोवाइड करना कि वो किसी कंट्री के अंदर भी जाकर ट्रेड कर सके, उनके ऊपर कोई ऐसे स्ट्रिक्ट रूल्स रेगुलेशंस ना हो जिसके थ्रू कि उनके ट्रेड को रोका जा सके, उनके ऊपर रेस्ट्रिक्शंस लगाई दी जा, लगाई जा सके। और अगर हम बात करें ट्वेंटी सेंचुरी की, तो अगर यहाँ पर किसी भी कंट्री को डेवलप होना है, अपनी इकोनॉमी को डेवलप करना है, तो उसके लिए दोनों चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ग्लोबलाइजेशन और लिबरलाइजेशन। क्योंकि कोई भी कंट्री इतनी कह सकते हैं इतनी एफिशिएंट नहीं है कि अपनी सारी नीड्स को पूरी कर सके, सब कुछ खुद ही मैन्युफैक्चर कर सके। तो कहीं ना कहीं वो दूसरी कंट्रीज के ऊपर डिपेंड है अपनी movement of goods, services, ideas के लिए। In the past 15 years, largely uh, because the environment created by the GATT and WTO, many developing economies have unilaterally adopted structural change and economic reforms, including reducing their trade barriers. The trend towards outward-oriented trade policies is not confined to any or continent or region, and it predicates the Completion of the Uruguay round. अब जैसे कि हम बात करते हैं कि इसके अंदर एग्रीमेंट के अंदर अगर हमने कोई ग्लोबलाइजेशन किया तो हम यहाँ पर एग्रीमेंट करेंगे, ग्लोबलाइज करेंगे, अपनी इकोनॉमी को लिबरलाइज करेंगे और वहाँ पर हम अपने जो ट्रेड बैरियर्स होते हैं उनको रिड्यूस करने की बात करते हैं, नए नए रिफॉर्म्स लाने की बात करते हैं, किस हमने उनको रिड्यूस करें, कम करें। लेकिन आप खुद सोचिए, अगर आपकी कंट्री हर तरह के ट्रेड बैरियर्स को रिड्यूस कर देगी, अपनी इकोनॉमी को प्रॉपर वे में लिबरलाइज कर देगी, ग्लोबलाइज कर देगी आपकी मार्केट को, तो उस कंडीशन में आपको इफेक्ट क्या पड़ेगा? हो सकता है हमारी कंट्री में प्रोडक्ट आए, सस्ते प्रोडक्ट आए, अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट आए, लेकिन उनका इफेक्ट हमारी कंट्री की इकोनॉमी पर, हमारी कंट्री के एम्प्लॉयमेंट पर, हमारी इंडस्ट्रीज पर बहुत ज़्यादा नेगेटिव वे में पड़ेगा। क्योंकि ना तो हमारी गवर्नमेंट को वहाँ से रिवेन्यू मिलेगा, उनकी जो हमारे कह सकते हैं जो वहाँ पर टैक्सी से मिला करता, अगर कोई वहाँ पर बैरियर्स नहीं होगा तो हमारी जो डोमेस्टिक कंट्रीज की मार्केट है और जो डेवलपिंग कंट्रीज की मार्केट है वो हमारी मार्केट को प्रॉपर वे में डेवलप कैप्चर कर लेंगी। जो डेवलपिंग मार्केट्स हैं वो कह सकते हैं वो तो पूरी कोलैप्स हो जाएंगी या फिर स्ट्रगलिंग फेज में ही रह जाएंगी। तो ये कुछ आपके इशूज़ थे ग्लोबलाइजेशन एंड लिबरलाइजेशन के। नेक्स्ट इशू है आपका electronic commerce and electronic data interchange. अब इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स की बात करते हैं कि अगर हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की बात करते हैं तो आज के टाइम में हर प्रोडक्ट कह सकते हैं कहीं ना कहीं अपने आप को टेक्नोलॉजी से इंटरलिंक कर रहा है। आप अगर आज के टाइम में आप मोबाइल फ़ोन्स की बात करते हैं तो आप में से सिर्फ ऐसे दस परसेंट पर्सन होंगे जो कि आज के टाइम पे ट्रेडिशनली शॉप पर जाकर फ़ोन को परचेज करते हैं, देखते हैं। नाइन्टी परसेंट पर्सन ऐसे हैं जो कि अब शॉप पर जाने की बजाय उसको ऑनलाइन स्टोर पर या तो उस आपके जो भी आपका फ़ोन है उसकी ऑफिशियल वेबसाइट से जाके परचेस कर लेते हैं, अमेजन से परचेस कर लेते हैं, फ्लिपकार्ट से परचेस कर लेते हैं, या फिर आपके पास जो भी और अदर शॉपिंग साइट्स हैं वहाँ से परचेस कर लेते हैं। तो ये एक तरह से बहुत कह सकते हैं इशू है इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स कि ये आपका, अगर आपको इसका नॉलेज नहीं है, इनकी इन्फॉर्मेशन नहीं है, आप इसमें एकदम कह सकते हैं फ्लुएंट नहीं है, तो आज के टाइम में आप इंटरनेशनल ट्रेड नहीं कर सकते। क्योंकि अब इंटरनेशनल ट्रेड के अंदर कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ने आपका जो टाइम पीरियड हुआ करता ऑर्डर और डिलीवरी के बीच में उसको कम कर दिया गया, आपकी जो रीच थी उसको बढ़ा दिया गया है। लेकिन इस रीच को तभी हम कंप्लीट कर पाएंगे, तभी इसका बेनिफिट उठाएं, उठा पाएंगे जब हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स की नॉलेज हो, इस टेक्नोलॉजी को यूज़ करना आता हो, और इसके साथ ही साथ हमें बहुत सारे कह सकते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर की भी नीड होती है इस वर्क को करने के लिए। और लास्ट था आपका इलेक्ट्रॉनिक डाटा इंटरचेंज। अब पहले की अगर हम बात करें तो पहले के टाइम में आपके रिसिप्ट थे, डॉक्यूमेंट्स थे, या आपकी कोई बिलिंग थी, इनवॉइस थी, तो वो फिजिकली फॉर्म में एक्सपोर्टर इंपोर्टर आपस में एक्सचेंज क्या करते हैं, शेयर कर, क्या करते हैं एक दूसरे को। लेकिन हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की बात करते हैं तो अब यहाँ पर कोई भी बिलिंग है, कोई इनवॉइस है, कोई डॉक्यूमेंट है, तो उसको फिजिकल फॉर्म में ना भेजकर उसको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में या इलेक्ट्रॉनिक डाटा इंटरचेंज की मतलब जो आप कहते हैं कि आप अपने डाटा को इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में एक्सचेंज कर लेते हैं दूसरे के साथ। जिससे क्या होता है, इससे आपकी जो पेपर की कॉस्टिंग हुआ करती वो बचती है, आपका जो टाइम हुआ करता, मतलब आप अगर आपको कोई आपका डॉक्यूमेंट भेजना है दूसरी कंट्री के अंदर, तो अगर हम पहले की बात करें तो उसको जाने में एक हफ्ते, दस दिन, महीने भी लग जाया करते। लेकिन हम आज के आज के टाइम की बात करते हैं तो कुछ सेकंड्स में जैसे हमने यहाँ पर मेल सेंड करा, दूसरी कंट्री के अंदर वो रिसीव हो जाता है, उसे डॉक्यूमेंट्स मिल जाते हैं।
तो इसने हमारे इंटरनेशनल ट्रेड को इंप्रूव तो किया है, उसकी स्पीड बढ़ाई है, लेकिन अभी भी हमारे बहुत सारे ऐसे ट्रेडिशनल सेक्टर्स हैं जो इस चीज़ में इतना एफिशिएंट नहीं है, उन्हें इतना नॉलेज नहीं है कि वो किस तरह कर सकें। उसके साथ ही साथ कई कंट्रीज ने तो पॉलिसीज तक ला दी है कि नो ईडीआई नो ट्रेड। अगर आप अपने डाटा को या अपनी जो आप टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं, अपने सिस्टम को ईडीआई से इंटरलिंक नहीं करोगे तो आप उस कंट्री के साथ ट्रेड नहीं कर सकते। तो यहाँ पर हमारी जो डेवलपिंग कंट्रीज है उनके लिए तो पॉसिबल है कि अपने पूरे सिस्टम को कह सकते हैं ईडीआई में कन्वर्ट करना, ईडीआई का सिस्टम यूज़ करना, लेकिन आपकी जो डेवलपिंग कंट्रीज है उनको बहुत ज़्यादा कह सकते हैं प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ रहा है इस सिस्टम को यूज़ करने के लिए। उनके पास ना तो इतना इंफ्रास्ट्रक्चर है, ना इनके पास इतनी इन्फॉर्मेशन है, इतनी टेक्नोलॉजी है कि वो किस तरह इस चीज़ को यूज़ कर सकें। तो ये हमारे इश्यूज थे इंटरनेशनल ट्रेड के अंदर। लास्ट था आपका इन्वायरमेंट। अब इन्वायरमेंट की अगर बात करें तो यूरे के राउंड के अंदर बात करी गई कि किस तरह आप दूसरी कंट्रीज़ के ट्रेड को, एक्सपोर्ट को, इंपोर्ट को जब आपकी कंट्री में आता है और आपकी कंट्री के किसी भी कह सकते हैं आपकी इन्वायरमेंट को, आपकी इकोनॉमी को, आपकी पब्लिक हेल्थ को, आपकी सैनिटरी या आपके कह सकते हैं फाइटो सैनिटरी मेजर्स को कह सकते हैं इफेक्ट पहुंचाता है, तो वहाँ पर आप उसके ऊपर रेस्ट्रिक्शंस लगा सकते हैं, बैरियर लगा सकते हैं, उनके ऊपर बहुत ज़्यादा हाई ड्यूटीज़ इंपोज कर सकते हैं। तो ये क्या हुआ, कहीं ना कहीं इसने आपके जो इंटरनेशनल ट्रेड था उसको रोक दिया, उसके लिए एक तरह का इशू बन गया, उसके लिए एक तरह से हर्डल बन गया। क्योंकि वहाँ पर यूरी के राउंड में ये तो बात करी गई कि अगर कोई कंट्री का प्रोडक्ट है वो आपकी कंट्री की इकोनॉमी को, आपके इन्वायरमेंट को, या आपकी जो पब्लिक हेल्थ है, एनिमल्स है, प्लांट लाइफ है, या आपके जो इन्वायरमेंट की हेल्थ है उसको इफेक्ट करता है, तो आप वहाँ पर डायरेक्टली उसको रोक सकते हैं, उसके ऊपर हैवी ड्यूटीज इंपोज कर सकते हैं, रेस्ट्रिक्शंस लगा सकते हैं। लेकिन वहाँ पर ऐसा कुछ नहीं किया गया कि हम किस तरह उसके इफेक्ट को कम किया जाए। हमने वहाँ पर इफेक्ट को कम करने की बात नहीं करी, हमने वहाँ पर डायरेक्टली बात करी है कि किस तरह उस इंपोर्ट को ही रोक दिया जाए जो कि हमारी कंट्री के इन्वायरमेंट को, हेल्थ को इफेक्ट करे। तो ये भी कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा इशू है हमारे इंटरनेशनल ट्रेड के अंदर, जो कि इन्वायरमेंट से रिलेटेड है यूरी के राउंड में। तो ये आपके ब्लॉक वन के Important Questions खत्म होते हैं और इसमें जितने भी क्वेश्चंस मैंने कराए हैं, I hope कि मैक्सिमम यही क्वेश्चन आएंगे इस, इस आपके IBO-3 के यूनिट वन के अंदर से, जो कि मोस्ट Important Questions हैं। तो आप इन सभी को रिवाइज कर लीजिए। इसकी पीडीएफ से भी मैं आपको कम्युनिटी में अवेलेबल करा चुका हूँ, तो वहाँ से आप इसकी पीडीएफ भी ले सकते हैं। तो मिलते हैं जल्दी ब्लॉक टू के वीडियोस के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।